पान खाने से शरीर की कौन से बिमारियों को आप दूर कर सकते हैं जी हाँ पान वैसे तो मूगा जाय का और मौथ फ्रेशनल का काम करता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि पान का सेवन करने से हमारे शरीर की काफी बिमारिया हमसे दूर रहती हैं अगर नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं मैं आपकी दोस्ट आपको बताऊंगी कि पान का सेवन करने से आप किन किन बिमारियों से अपने आपको बचा सकते हैं नमबर वन कफ को ठीक करने के लिए आप पान के पतों का इस्तिमाल कर सकते हैं जी हाँ अगर आपको खासी है और बलगम और कफ आपको बहुत परिशान कर रहा है तो आप पान के पतों को एक ग्लस पानी के अंदर उबाल लीजे और ये जब तक 200 ग्राम ना रह जाए या फिर आधिर से आधा ना रह जाए तब तक इसे उबालिए और ठंडा करके इसका सेवन करिए देखिएगा आपका कफ धीरे धीरे अराम मिल जाएगा गर्मियों के मौसम में अकसर शरी से बहुत ही ज्यादा बद्बु आती है जो कि हमें तो परेशान करती ही है बलकि हमारे आस पडोस के लोगों को भी बहुत परेशान करती है इसलिए उस दुरगंद को दूर करने के लिए भी आप पान के पत्तों का इस्तेमाल कर सकते हैं पांच पान के पत्तों को दो कप पानी के अंदर उबाले और जब पानी एक कप रह जाये तो इसे ठंडा करके दो पहर की समय इसका सेवन करें ऐसा करने से शरीर में आने वाली दुरगंद धीरे-धीरे कम हो जाएगी अगर आप जलने के घाव को ठीक करना चाहते हैं तो आप पान के पत्तों का इस्तिमाल कर सकते हैं पान के पत्तों को पीस कर जले हुए घाव पर लगाने से काफ याराम मिलता है नकसीर गर्मियों के मौसम में अकसर बच्चों की नकसीर फूट जाती है नकसीर फूटने का मतलब होता है नाग से खूनाना इस प्रॉल्म को सॉल्फ करने के लिए पान के पतों का इस्तिमाल कर सकते हैं पान के पतों को अच्छे से रोल आउट करके उन्हें सुंगे करने से आपके मूँ में गंदगी भी नहीं रहेगी सो फ्रेंट्स देखा आपने वो पान जो कि आप अकसर मूँ का स्वार बढ़ाने के लिए खाते हैं उससे आप कई रोगों को भी दूर भगा सकते हैं इंसाइ टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूस को हमायर साँ शेर करिये मेरी ब्यूटी और हेल्सी रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजे